नमस्कार विज्ञान प्रोध्योगे की आवश्कार और नवाचार की खबरों के कारिक्रम ग्यान विज्ञान में आप सभी का स्वागत है एक भारतिय शिक्षक ने देश की पहली अर्ध मानविय रोबोट विक्सित करने में सफलता प्राप्त की है सोफिया रोबोट की तर्ज पर तैयार ये स्वधेशी रोबोट शालू, नौ भारतिय और 38 विदेशी भाशाओं में हर तरह के मुद्दों पर बात कर सकती है IIT मुंबई के केंद्रिय विद्याले में कारेरत कंप्यूटर साइंस के शिक्षक दिनेश पटेल ने इस रोबोट का निर्माण किया है देश में ख्याती पाचुकी ये स्वधेशी महला रोबोट, हात मिलाने, खुशी, क्रोध, जलन, हसी मजाख जैसी मानविय समवेदनाओं को ना सिर्फ समझ सकती है बलकि उसके अनुरूप वहवार भी करती है शालू आपकी मनपसंद कविताएं और कहानिया सुना सकती है लोगों को पहचानना, उन्हें याद रखना, विभिन वस्तों की जानकारी से लेकर तथ्यात्मक सवालों के जवाब देने में भी शालू दक्ष है इस रोबोट का इस्तेमाल बच्चों को पढ़ाने, परिक्षा लेने से लेकर घरों में बुजर्गों की देख भाल में भी किया जा सकता है दिनेश पटेल का ये प्रयास भविश्च में स्वधेशी अर्ध मानविये रोबोट विकास के शेत्र में नए रास्ते खोल सकता है